ओह सोनिक, मुझे तुम्हारे साथ पहाड़ चढ़ने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। I love you.
हाँ एमी, मुझे भी तुम्हारे साथ पहाड़ चढ़ने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। आज की हाइक तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी।
हा हा हा, तुम दोनों तो बहुत ही ज़्यादा खुश लग रहे हो।
हाँ, क्योंकि मैं सोनिक के साथ हूँ, इसलिए मैं बहुत ही खुश हूँ।
मैं सोनिक को खुश नहीं देख सकता, अभी तुम्हें दुखी करता हूँ। ये ले लड़की, चीन टपाक डम डम।
अरे ये हल्क ने क्या कर दिया? एमी, अरे एमी, एमी को क्या हो गया? मेरी गर्लफ्रेंड को इसने क्या बना डाला?
ओह वाह हल्क, तुम तो कितने ज़्यादा मस्कुलर हो। मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनना चाहती हूँ।
हाँ हाँ, मैं तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड ज़रूर बनाऊँगा, चलो मेरे साथ।
अरे हल्क के बच्चे, तूने ये क्या कर दिया? एमी को यहाँ पर इसने मेंढक बना दिया। एमी मेरी बात सुनो, मेरे साथ चलो।
नहीं, मुझे हल्क पसंद है, मैं हल्क के साथ रहूँगी।
हा हा हा, सोनिक के बच्चे, ये हल्क का जादू है। आज से एमी मेरी गर्लफ्रेंड बन चुकी है और अगर तुझे इसे वापस से बचाना है, आज से एमी मेरी गर्लफ्रेंड बन चुकी है। चलो एमी, हम मेरे घर पर चलते हैं, ये सोनिक कुछ नहीं कर पाएगा।
हाँ हाँ चलो चलो, तुम जहाँ जाओगे मैं वहीं जाऊँगी हल्क।
अरे काइजर ये क्या हो गया? हल्क तो यहाँ पर एमी को लेकर जा चुका है। हल्क ने पता नहीं कौन सा जादू कर दिया एमी के ऊपर और वो उसके साथ जा चुकी है और वो बोल रही थी कि उसको हल्क के साथ ही रहना है। ये क्या हो गया? अब मेरा यहाँ पर रहने का क्या मतलब है? मैं इस पहाड़ से कूद के मरने वाला हूँ।
बच्चे, पहाड़ से कूदने का कोई मतलब नहीं है।
अरे अंकल आप कौन हो?
अगर तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड एमी को उस हल्क से बचाना है तो तुम्हें एक गोल्ड सोनिक बनना पड़ेगा, क्योंकि उस हल्क की कमजोरी है गोल्ड। और अगर तुम गोल्ड सोनिक बन गए तो तुम उस हल्क को हराकर उसका मैजिक तोड़ सकते हो और अपनी गर्लफ्रेंड को बचा सकते हो।
तो मैं गोल्ड सोनिक कैसे बनूँगा?
बच्चे, वो मैं तुम्हें बनाऊँगा। यहाँ पर एक गोल्ड की बाइक पड़ी है, तुम्हें इस बाइक को लेकर जाना है इस वाटर स्लाइड पर, और इस वाटर स्लाइड पर झूलते झूलते तुम्हें जाना पड़ेगा इस गोल्ड की माइन कार्ट के अंदर। अगर तुम इसके अंदर लैंड कर गए तो तुम एक गोल्ड के सोनिक बन जाओगे। क्या तुम तैयार हो?
हाँ अंकल, मैं बिल्कुल तैयार हूँ एक खतरनाक सा गोल्ड सोनिक बनने के लिए। फटाफट से इस गोल्डन बाइक पर बैठ जाते हैं और इसको लेकर चलते हैं वाटर स्लाइड पर। तो गाइस पहली बार कोई इंसान की जगह वाटर स्लाइड पर एक बाइक जा रही होगी और ये तो बहुत ही फास्ट है। मुझे बचाओ, मुझे यहाँ से गिरना नहीं है, मुझे लैंड करना है तो सिर्फ़ उस गोल्ड के कुएँ के अंदर, मतलब जो काट है उसके अंदर हमें लैंड करना पड़ेगा। अभी हम यहाँ पर फुल स्पीड में जाते जा रहे हैं, स्लाइड चेंज हो चुकी है, मुझे कैसे भी करके उसके अंदर लैंड करना है ताकि मैं अपग्रेड हो सकूँ एक गोल्ड सोनिक में। और ये स्लाइड यहाँ पर खत्म होने वाली है और अभी मैं इस वाटर स्लाइड से जाने वाला हूँ सीधा गोल्ड के अंदर। और गाइस अभी आप देख सकते हो मेरे हाथ और मेरे पैर गोल्ड के यहाँ पर हो चुके हैं, इसलिए मैं एमी को यहाँ पर बचाने आ चुका हूँ इस हल्क से। हल्क मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला क्योंकि मुझे तेरी कमजोरी के बारे में पता चल चुका है।
अच्छा, क्या है मेरी कमजोरी?
तेरी कमजोरी है गोल्ड और मेरे हाथ और पैर गोल्ड के हो चुके हैं, मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला। या, ये ले।
अबे सोनिक चिरकुट, इतने से गोल्ड से मुझे कुछ नहीं होने वाला। तू अपनी गर्लफ्रेंड को कभी नहीं बचा पाएगा। हा हा हा, एमी रोज मेरी गर्लफ्रेंड है।
अरे काइजर ये क्या हो गया? मुझे लगा था अगर मेरे हाथ और पैर सिर्फ गोल्ड के बन जाए तो मैं इस हल्क को मारकर अपनी गर्लफ्रेंड को बचा लूंगा, पर मुझे लगता है मुझे और भी ज्यादा गोल्ड का बनना पड़ेगा अगर मैं इस हल्क के बच्चे को हराना चाहता हूं तो। तो काइजर फटाफट से चलते हैं, जल्दी जल्दी एक खतरनाक गोल्ड सोनिक बनते हैं ताकि हम अपनी गर्लफ्रेंड को बचा सके। तो गाइजर अगर आप चाहते हो सोनिक अपनी गर्लफ्रेंड को बचा ले तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, comment में लिख दो सेव सोनिक जीएफ, जल्दी जल्दी comment कर दो और हम चलते हैं फटाफट से गोल्ड का सोनिक बनने। Let's go. तो गाइस अभी मुझे जल्दी जल्दी गोल्ड सोनिक बनना है, उसके लिए मुझे बहुत सारा गोल्ड चाहिए होगा। तो अभी यहाँ पर मैं कैमरा लेकर आ चुका हूँ बीच पर, क्योंकि यहाँ पर जो भी लोग आते हैं उनको फोटो खिंचवानी होती है, तो मैं उनकी फोटो खींचूंगा गोल्ड के बदले। अंकल अंकल आपको फोटो खिंचवानी क्या? बहुत बढ़िया कैमरामैन हूं मैं।
हाँ, तुम्हारे पास कुछ खाने के लिए है क्या?
खाने के लिए? अरे अंकल फोटो पूछ रहा हूँ।
हाँ खाना है खाना है।
अरे क्या खाना है, पागल है क्या ये? रुक जाओ, इन अंकल से पूछते हैं, ये थोड़े पैसे वाले लग रहे हैं। अंकल अंकल आपकी फोटो खींचूंगा, एकदम बढ़िया फोटो खींचूंगा।
अगर फ्री है तो मेरी दस फोटो खींच दो, और अगर पैसों में है नहीं नहीं नहीं, तो यहाँ से दूर चले जाओ, निकलो यहाँ से।
तो एक खींच दूं, एक खींच दूं? यहाँ पर कोई तो मिल जाए। एक सेकंड, गोल्ड कॉइन। अरे रुक जाओ रुक जाओ, मुझे ये गोल्ड कॉइन चाहिए। आंटी आंटी मैं आपकी फोटो खींचूंगा।
ए, आंटी किसको बोला? मैंने सोचा था फोटो खिंचवाने का, पर अब मैं नहीं खिंचवाऊंगी।
अरे मेरा मतलब है दीदी, दीदी मेरी बात सुनो, क्या आप मेरे से फोटो खिंचवाना चाहोगी? मैं बहुत ही बढ़िया फोटो खींचता हूँ।
फोटो तो मुझे खिंचवानी है।
अरे मैं आपकी बहुत सारी फोटोज खींच दूंगा, बस एक गोल्ड कॉइन के लिए।
क्या सिर्फ एक गोल्ड कॉइन के लिए? ये तो बहुत ही सस्ता है। आ जाओ मेरी जल्दी जल्दी फोटो खींचो।
Okay smile.
स्माइल।
अरे मतलब हंसो यार, स्माइल क्यों बोल रहे हो? अब इनकी फटाफट से बढ़िया सी फोटो खींच देते हैं। थ्री टू वन, आ जाओ, मैंने आपकी फोटो खींच दी। ये देखो फोटो कितनी अच्छी है। अब मुझे वो गोल्ड कॉइन दे दो।
अरे ये कैसी फोटो खींची है तुमने? इसमें तो मेरी शक्ल ही नहीं दिख रही, और ये तो बहुत ही गंदी फोटो है, मुझे ये नहीं चाहिए। और फोटो खींचो।
क्या और फोटो? अच्छा रुको, मेरे पास एक आइडिया है, इस पर आप बहुत ही बढ़िया लगोगी। अभी फटाफट से फोटो खींचता हूँ। स्माइल, फटाफट से इसकी फोटो खींचते हैं।
ये ये वाह, ये फोटो तो बहुत अच्छी है, मुझे ऐसी और फोटो चाहिए।
ओके ओके जल्दी खींचता हूँ।
एक फोटो मेरी बोर्ड पर भी खींचो।
ओके स्माइल, फटाफट से इनकी बढ़िया बढ़िया फोटो खींच देता हूँ ताकि वो गोल्ड कॉइन मुझे मिल सके। ये देखो मैंने आपकी कितनी बढ़िया बढ़िया यहाँ पर फोटो खींच दी है।
अरे वाह, ये फोटोज तो सही में बहुत ही ज्यादा अच्छी है।
अच्छी लगी ना? अब फटाफट से वो गोल्ड कॉइन मुझे दे दो।
ठीक है, वो गोल्ड कॉइन तुम्हारा हुआ?
तो गाइस फाइनली हमने इनकी फोटोज खींच के कमा लिया है एक गोल्ड कॉइन।
हा हा हा, फ्री का गोल्ड कॉइन मिल गया, भागो।
अरे ये क्या, मेरा गोल्ड कॉइन।
अरे गोल्ड कॉइन, चोर चोर चोर, पकड़ो पकड़ो।
हा हा हा, ये गोल्ड कॉइन तो मैं ही लेकर रहूंगा।
रुक जा, मेरा गोल्ड कॉइन दे दे। अरे इतनी मुश्किल से कमाए, इतनी सारी फोटोज खींच खींच के, ये चोर का बच्चा तो मेरा गोल्ड कॉइन लेकर भाग रहा है। मुझे इसको जल्दी से रोकना पड़ेगा। आ, ये ले।
हा हा हा, मैं नहीं रुकने वाला, ये गोल्ड कॉइन मेरा है।
अरे काइजर ये तो बिल्कुल भी रुक ही नहीं रहा, मुझे इसको जल्दी से रोकना पड़ेगा। रुक जाओ, मेरे पास एक आइडिया है।
हा हा हा, ये गोल्ड कॉइन तो मेरा हो गया।
आज मैं इसे नहीं छोड़ने वाला। आ, ये ले। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमने उस चोर को यहाँ पर उड़ा दिया है। चलो फटाफट से अपना गोल्ड कॉइन जाकर ले लेते हैं। अगली बार से मेरा गोल्ड कॉइन कभी मत चोरी करना। ये ले। तो गाइस फाइनली अब यहाँ पर हमें ये गोल्ड कॉइन मिल चुका है, फटाफट से इसको ले लेते हैं। फिर तो हम बनने वाले एक बढ़िया सा गोल्ड सोनिक। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर बन चुका हूँ एक खतरनाक सा गोल्ड सोनिक। मैं तो यहाँ पर पूरा का पूरा गोल्ड का हो चुका हूँ। पहले मेरे सिर्फ हाथ और पैर गोल्ड के थे, पर अभी फिलहाल आप देख सकते हो मैं पूरा का पूरा गोल्ड का यहाँ पर हो चुका हूँ। ये सोनिक सही में बहुत ही खतरनाक है और मैं बहुत ही ज्यादा तेज भाग भी पा रहा हूँ। पर गाइस मुझे अभी भी नहीं लगता कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड एमी को बचा सकता हूँ इतने छोटे सोनिक से, क्योंकि अभी तो मैं सिर्फ गोल्ड का हुआ हूँ और थोड़ी बहुत भागने की पावर्स मेरे पास आ चुकी है। अगर मुझे उस खतरनाक से हल्क को हराना है तो मुझे एक खतरनाक मस्कुलर पावरफुल सोनिक बनना पड़ेगा, तभी तो हम उस हल्क को हरा पाएंगे। तो उसके लिए चाहिए होगा हमें और भी बहुत सारा गोल्ड। तो फटाफट से गोल्ड जमा करते हैं। पर आपको पता है गोल्ड जमा करना कितना ज्यादा मुश्किल है, पर हम पूरी की पूरी मेहनत करेंगे। पर अगर आप चाहते हो हमारी मदद करना तो आप comment कर सकते हो गोल्ड। आप जितना comment करोगे गोल्ड हमारे पास आने वाला है, आप डोनेट कर सकते हो। अगर आप comment करोगे वन गोल्ड तो मुझे यहाँ पर वन गोल्ड मिल जाएगा। अगर आप comment करोगे टेन गोल्ड तो मुझे यहाँ पर टेन गोल्ड मिल जाएगा। और याद रखना अगर मुझे अपग्रेड होना है तो मुझे चाहिए होते हैं वन हंड्रेड गोल्ड। तो देखते हैं कौन कौन comment करेगा कितना कितना गोल्ड, जितना भी हो सके उतना ज्यादा comment गोल्ड आप कर देना ताकि मैं अपग्रेड हो जाऊं बहुत ही खतरनाक सोनिक में। और अपन फटाफट से चलते हैं गोल्ड ढूंढने। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग अपने अगले सूट के लिए आ चुके हैं, अगला गोल्ड सोनिक सूट। और ये क्या, वो तो सामने ही है। ये वाला सूट तो कितना ज्यादा खतरनाक है, उसकी बॉडी तो देखो, मैं उसके सामने एकदम बच्चा लग रहा हूँ। मुझे ये सूट चाहिए होगा, कैसे मिलेगा?
भाइयों और बहनों, आप सबका स्वागत है आज के हमारे ऑक्शन में। आज के ऑक्शन में कुछ खतरनाक खतरनाक चीजें आपको मिलने वाली है, जैसे कि ये पांडा जो कि बात करता है। बेटा तुम्हारा नाम क्या है?
पांडा।
देखा, इसका नाम पांडा है। तुम काम क्या करते हो?
पांडा।
देखा, पांडा बनने का काम करता है। और हमारे पास है ये खतरनाक सा क्रिश, जिसकी बॉडी है बहुत ही खतरनाक।
आइला, मेरा नाम है क्रिश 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 क्रिश।
हाँ बच्चे बहुत है। हमारे पास है खतरनाक सा गोल्ड सोनिक। तो ये है हमारे आज के तीनों नए नए ऑक्शन में बिकने वाले कंटेस्टेंट। जो भी इसको खरीदना चाहता है ऑक्शन में पार्टिसिपेट कीजिए। ऑक्शन 10 मिनट में शुरू होगा। अपने अपनी जेबें खाली करिए और ऑक्शन में लगाइए। जो खरीदना है सब खरीदिए।
अयो मैं तो सबका सब खरीद लूंगा, मेरे पास बहुत पैसा है।
अरे कैसर, यहाँ पर अभी 10 मिनट में ऑक्शन स्टार्ट होने वाला है और मुझे उस ऑक्शन में कैसे भी करके वो गोल्ड मस्कुलर सोनिक खरीदना है। मेरे पास टाइम बहुत ही कम है, मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए होगा ताकि मैं वो खतरनाक सा सोनिक खरीद सकूं। तो फटाफट से चलते हैं, जल्दी जल्दी बहुत सारा पैसा जमा करते हैं। मुझे वो सोनिक कैसे भी करके खरीदना पड़ेगा। Let's go. तो काइजर, अभी हम लोग निकल चुके हैं उस ऑक्शन के लिए पैसे कमाने और हम लोग आ चुके हैं सुपरमैन के घर पे, क्योंकि इसके पास सही में बहुत ही ज्यादा पैसा है। सुपरमैन, मुझे जल्दी से बहुत सारा पैसा दे दो।
कौन हो तुम जो कि सुपरमैन से पैसा मांग रहे हो?
अबे चलना तो सीख ले।
चलना मैं सीख लूंगा, पर अभी मैं स्विमिंग करूंगा। मेरे पास बहुत सारा पैसा है। ये स्विमिंग पूल पूरा का पूरा पैसों से भरा है, हर जगह पैसा ही पैसा। मुझे पैसे वाले स्विमिंग पूल में नहाने में बहुत मजा आता है। तुम्हें क्या चाहिए?
अरे मुझे पैसे चाहिए, जल्दी दे दो।
क्या तुम्हें मैं एक रुपया नहीं देने वाला? ये पैसा मेरा है और मैं किसी को नहीं देता। हा हा हा।
अरे क्या बोल रहे हो यार, तुम्हारे पास इतना सारा पैसा है, थोड़ा सा तो दे दो।
निकल जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। याद रखना मैं सुपरमैन हूँ।
अरे जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ, मुझे नहीं चाहिए पैसा। तो गाइस अभी मैंने इसको पागल बना दिया कि मैं यहाँ से जा चुका हूँ, पर मैं यहाँ पर छुपने वाला हूँ।
वाह, मजा आ रहा है, स्विमिंग पूल में मजा आ रहा है।
तो गाइस मुझे पता है कि सुपरमैन को पैसे से बहुत ही ज्यादा प्यार है, इसलिए मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया वाला आइडिया है। अभी हम चुपचाप यहाँ पर जाने वाले हैं और मेरे पास ये दस का नोट है, मैं यहाँ पर रख देता हूँ। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर चार पांच नोट रख दिए हैं। अब देखना कैसे ये खिंचा खिंचा यहाँ पर आएगा। अभी अपन यहाँ पर जाकर छुप जाते चुपचाप।
इधर तो बहुत ही मजा आ रहा है। एक सेकंड, मुझे मेरे पैसों की खुशबू तो पता है, पर यहाँ पर मुझे और भी पैसों की खुशबू आ रही है। मुझे चाहिए, कहाँ है पैसा? ओ ये क्या, यहाँ पर तो पैसा पड़ा है। मैं ये सारा पैसा ले लूंगा। एक दो तीन, यहाँ पर तो पूरे दस रुपए पड़े।
तो गाइस सर यही टाइम है ये सारा का सारा पैसा यहाँ से गायब करने का। फटाफट से दोनों क्रेट उठा के यहाँ से ले जाता हूँ। भागो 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 भागो। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर ये दो दो पैसों से भरी हुई क्रेट उठा ली है। पर गाइस सर अभी ये बहुत ही कम है, मुझे ये सारा का सारा पैसा चाहिए, तो मुझे कुछ ना कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा। रुक जाओ, मेरे पास एक आइडिया है। मैं यहाँ पर फोन करने वाला हूँ गवर्नमेंट में इनकम टैक्स वालों को, ताकि वो लोग यहाँ पर आकर इसके घर पर रेड कर सके और बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। फटाफट से उनको फोन लगा देता हूँ। हेलो, जल्दी से सुपरमैन के घर पर आओ, यहाँ पर बहुत सारा ब्लैक मनी है।
पता नहीं वहां पर दस रुपए किसने रख दिए थे, पर मुझे मिल चुके हैं। ऐसे ही तो मैं अमीर बनूंगा, दस दस रुपए जमा करके।
इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, तुम बचकर नहीं जा सकते सुपरमैन।
क्या इनकम टैक्स? अरे ये क्या बोल रहे हो, मैंने बहुत सारा इनकम टैक्स दिया है, तुम यहाँ से चले जाओ।
ऐसे कैसे चले जाएं? मुझे यहाँ पर बहुत सारा पैसा दिखाई दे रहा है। Superman, you are under arrest.
अरे पर मैंने किया क्या है, ये तो मेरा ही पैसा है।
ऑफिसर्स, पकड़ लो इसको और जेल में डालो।
नहीं नहीं नहीं।
तो गाइस अभी मेरा प्लान यहाँ पर काम कर चुका है। सुपरमैन को पुलिस पकड़ कर लेकर जा रही है और जैसे ही जाएंगे मैं सारा का सारा पैसा ले लूंगा।
मुझे छोड़ दो, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे छोड़ दो।
और गाइस फाइनली अभी पुलिस वाले पकड़ कर लेकर जा चुके हैं सुपरमैन को और ये सारा का सारा पैसा यहाँ पर मेरा हो चुका है। और ये सुपरमैन के सूट भी यहाँ पर मिल चुके हैं, पर मुझे इनके सूट वूट नहीं चाहिए, मुझे बस ये पैसा चाहिए। तो गाइस अब मैं सारा का सारा पैसा यहाँ से उठाने वाला हूँ और देखते हैं हमें कितने पैसे यहाँ पर मिल चुके हैं। तो गाइस सर मैंने यहाँ पर सोचा था कि सुपरमैन के घर पे डाका डालने के बाद मेरे पास बहुत पैसे आ जाएंगे, पर गाइस सर सुपरमैन के घर पर तो सिर्फ 20 मिलियन डॉलर से, और मुझे नहीं लगता ऑक्शन में मैं 20 मिलियन डॉलर से वो खतरनाक सा सोनिक का सूट खरीद सकता हूं। इसलिए गाइस सर मैं आ चुका हूं इस खतरनाक से बैंक में रॉबरी करने। सबसे पहले सिक्योरिटी गार्ड को यहां पर मार देते हैं, जो भी है चुपचाप सबके सब नीचे बैठ जाओ वरना गोली मार दूंगा। सबके सब नीचे बैठे रहना। गोल्ड सोनिक यहाँ पर आ चुका है चोरी करने। तो मैंने सोचा था सुपरमैन से काम हो जाएगा, पर यहाँ पर काम नहीं हुआ, इसलिए हमें बैंक में रॉबरी करनी पड़ेगी। बैंक ऑफ लिबर्टी में हम यहाँ पर रॉबरी करने वाले हैं खतरनाक सी। तो फटाफट से यहाँ पर हैकिंग शुरू करते हैं ताकि हम इस बैंक को लूट सकें। यहाँ पर हमें फिंगरप्रिंट लगाना पड़ेगा, तो फिंगरप्रिंट फटाफट से मैच करते हैं। यहाँ पर इसको मैच करेंगे। यहाँ पर ये काम यहाँ पर थोड़ा मुश्किल होने वाला है, पर गाइस हमारे लिए यहाँ पर कुछ भी मुश्किल नहीं होता, सबका सब इजी होता है। वन टू थ्री फोर फाइव। और गाइस यहाँ पर प्रिंट क्लोन सक्सेसफुल हो चुका है हमारा बढ़िया सा फिंगरप्रिंट, और यह अनलॉक भी हो चुका है। फटाफट से अंदर यहाँ पर चल लेते और सारा का सारा पैसा अभी हम चुराने वाले हैं। मनी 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 मैं आ गया। और गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर कितना सारा पैसा पड़ा है। आजा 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 आजा, सारा का सारा पैसा आज लूट लूंगा, एक रुपया भी यहाँ पर छोड़ने नहीं वाला, सारा का सारा पैसा मुझे चाहिए। तो गाइस ऑलरेडी फोर मिलियन डॉलर्स तो मेरे पास हो चुके हैं, पर अभी भी यहाँ पर बहुत सारा पैसा लूटना बाकी है। तो गाइस जल्दी जल्दी बाकी का भी सारा का सारा पैसा उठाते जाते हैं ताकि मेरे पास बहुत सारा पैसा हो जाए, और उस ऑक्शन में जाकर हम वो सूट को खरीदेंगे और फिर हल्क को मजा चखाएंगे। उसने मेरी गर्लफ्रेंड को किडनैप किया था, अब उसे उसकी नानी याद दिलाएंगे। ओके मेरे पास अभी यहाँ पर 12 मिलियन डॉलर्स हो चुके हैं, पर अभी भी यहाँ पर बहुत सारा पैसा बचा है। एक सेकंड, यहाँ पर तो गोल्ड भी है और गोल्ड तो आपको पता ही है कितना ज्यादा महंगा होता है। इसका मतलब यहाँ पर हमें सही में बहुत ही सारा पैसा मिलने वाला है। तो फटाफट से इसको लूटते जाते सिक्सटीन मिलियन ऑलरेडी हो चुके हैं। जल्दी जल्दी मैं सारा का पैसा लूटता हूं, फिर आपसे मिलता हूं। तो गाइस अभी हमने यहाँ पर ये पूरा का पूरा बैंक लूट डाला और बहुत सारा पैसा हमने यहाँ पर ले लिया है। देख लेते हैं और कुछ बचा तो नहीं ना, जो भी बचेगा सबका सब ले जाऊंगा। तो गाइस लगता है अपना टाइम हो चुका है यहाँ से बाहर निकलने का। फटाफट से निकल लेते हैं और चलते फटाफट से इस ऑक्शन की तरफ। उससे पहले हमारे पीछे थोड़ी पुलिस पुलिस भी पड़ने वाली है, पर हम सोनिक यार, पुलिस हमारा क्या ही कर लेगी। फटाफट से यहाँ से बाहर निकलते हैं। Thank you आपके पैसों के लिए, बहुत बहुत अच्छा लगा। और सामने पुलिस खड़ी है। तो गाइस यार यहाँ पर बहुत सारे पुलिस वाले आ रखे हैं, इनको थोड़ा दिखाते हैं कि हम सोनिक है, हम कोई मामूली आदमी नहीं है। फटाफट से इसको मारेंगे, इसको भी मारेंगे, किसी को भी नहीं छोड़ने वाला। ये ले, सारे के सारे पुलिस वालों को भी यहाँ पर मार दूंगा, क्योंकि गाइस यहाँ पर मैंने टोटल चुरा ली है। नहीं बताऊंगा, नहीं बताऊंगा। आप गेस करो कितने पैसे हमने इस बैंक से चुराए होंगे, आपको पता चलेगा ऑक्शन में जब मैं वो सारा का सारा पैसा उड़ाने वाला हूं। अभी फिलहाल इन पुलिस वालों को थोड़ा मार देते हैं। अरे अंकल जाओ ना अपने घर पे, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, आप मुझे नहीं मार सकते, मैं एक खतरनाक सा सोनिक हूं। तो गाइस सोचो ये इतना ज्यादा खतरनाक है तो जो अगला सूट हम खरीदने वाले हैं वो कितना खतरनाक होगा। तो बहुत टाइम पास हो गया, अब फटाफट से चलते हैं सोनिक ऑक्शन में और खरीदते हैं वो खतरनाक सा गोल्ड सोनिक सूट।
तो आप सभी का स्वागत है हमारे प्यारे प्यारे ऑक्शन में। आज हमारे तीनों के तीनों नए नए जवान मुंडे बिकने वाले हैं हमारे ऑक्शन में। अब इस ऑक्शन को हम स्टार्ट करने वाले हैं, सबके सब अपना पैसा निकाल लो। और सबसे पहले स्टार्टिंग करने वाले हैं हम इस पांडा से। इसकी बिड स्टार्ट होती है टेन थाउजेंड डॉलर से।
तो गाइस अभी मैं इस ऑक्शन में आ चुका हूं। वैसे इस पांडा के टेन थाउजेंड डॉलर्स कौन देगा?
Fifty thousand dollars.
Fifty thousand dollar सबसे पहली बिड। ये पांडा है बहुत ही खतरनाक बोलने वाला पांडा। पांडा तुम्हें कैसा लग रहा है बिकते हुए? पांडा देखा, इसको बहुत खुशी हो रही है। बिड लगाइए, बिड लगाइए। फिफ्टी थाउजेंड डॉलर वन,
ओए एटी थाउजेंड डॉलर्स।
बहुत बढ़िया, एटी थाउजेंड डॉलर अगली बिड।
अबे ये इतने अमीर लोग यहाँ पर कैसे आ रहे हैं? एटी थाउजेंड डॉलर इस पांडा के।
Eighty thousand dollar one, eighty thousand dollar two.
अरे रुको रुको, सब्र करो, एक लाख डॉलर।
वाओ, एक लाख डॉलर। ये पांडा का प्राइस है वन लाख डॉलर। कौन खरीदना चाहेगा? One lakh dollar one, one lakh dollar two, one lakh dollar तीन। सोल्ड।
हा, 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 मुझसे कोई नहीं जीत सकता।
तो गाइस अभी ना अंकल ने इस पांडा को यहाँ पर खरीद लिया है वन लाख डॉलर्स में। तो गाइस अभी अगला है वो क्रिश, मुझे वो भी नहीं चाहिए, पर मुझे इन लोगों के पैसे जरूर खर्च करवाने पड़ेंगे, वरना ये सोनिक के ऊपर बहुत सारा पैसा लगा देंगे। तो मुझे अगली बिड में बहुत सारा पैसा लगाना पड़ेगा ताकि इनका खर्च हो सके।
अब बारी है इस खतरनाक से क्रिश की। याद रखना ये क्रिश बहुत ही ज्यादा पावरफुल है।
आइला, मेरा नाम क्रिश है।
इसकी स्टार्टिंग बिड है वन मिलियन डॉलर्स।
क्या वन मिलियन डॉलर?
Five million dollars.
सीधा फाइव? अरे अंकल आपके पास कितना पैसा है?
अरे बच्चे अपने घर जा।
मुझे बच्चा बोला टेन मिलियन डॉलर्स।
वाओ, 10 मिलियन डॉलर इसकी बिड, आज की सबसे highest bid 10 million dollar one, 10 million dollar two.
अरे नहीं नहीं नहीं, मुझे नहीं चाहिए।
और ट्वेंटी मिलियन और ट्वेंटी मिलियन।
वाओ, 20 मिलियन डॉलर्स इस क्रिश के लिए। और कौन खरीदना चाहेगा?
अरे मैं इसे अपने हाथ से जाने नहीं दे सकता, मैं अपना सारा का सारा पैसा खर्च कर दूंगा। 50 मिलियन डॉलर्स।
क्या फिफ्टी मिलियन?
ये हुई ना बात, 50 मिलियन डॉलर्स कौन खरीदेगा 60 मिलियन में? आ जाओ आ जाओ, 50 million dollar one, 50 million dollar two, 50 million dollars three, sold.
अरे कैसर इन लोगों के पास तो बहुत ज्यादा पैसा है, फिफ्टी मिलियन डॉलर्स खर्च कर दिए, पर अभी यहाँ पर मेरी बारी आ चुकी है।
अब बारी है खतरनाक से गोल्ड सोनिक की, जिसका आप वेट कर रहे थे बहुत टाइम से। अब हम इसकी बिडिंग शुरू करने वाले हैं 10 मिलियन डॉलर से। कौन खरीदना चाहेगा?
अरे कैसर इसकी तो स्टार्टिंग प्राइस ही टेन मिलियन है, पर मुझे खरीदना पड़ेगा इलेवन मिलियन डॉलर्स।
वाओ, 11 मिलियन, 11 मिलियन इसका प्राइस है। कौन खरीदना चाहेगा? 11 मिलियन वन, 11 मिलियन टू।
दे दो दे दो दे दो।
ओए मैं भी तो खरीदूंगा। 30 million dollars, 30 million, 30 million.
Wow, 11 million से 30 मिलियन, 30 मिलियन में कौन खरीदना चाहेगा इस खतरनाक से गोल्ड सोनिक को? और कोई अच्छी बिड दो।
थर्टी मिलियन? अरे यार ये तो बहुत ज्यादा है। रुक जाओ, मेरे पास अभी भी पैसा पड़ा है। Fifty million dollars, fifty million,
50 million dollars इस खतरनाक से गोल्ड सोनिक के लिए। क्या कोई 60 मिलियन देना चाहेगा?
मैं देना चाहूंगा सिक्सटी मिलियन।
मैं सेवेंटी मिलियन, अरे इसकी ऐसी की तैसी वन हंड्रेड मिलियन।
एटी मिलियन। क्या सिर्फ वन हंड्रेड? मैं तुमको दूंगा। अरे ये क्या, मेरे पास तो पैसे खत्म हो गए। आ, मेरे पास पैसे नहीं है, बाय बाय।
यस, इसके पास पैसे खत्म हो गए।
आज तक की सबसे बड़ी बिड 100 मिलियन डॉलर्स इस खतरनाक से गोल्ड सोनिक के लिए। क्या कोई खरीदना चाहेगा 150 में? 100 million one, 100 million two, 100 million three, sold.
मिल गया मिल गया मिल गया, मुझे मिल गया। आखिरकार 100 मिलियन डॉलर्स में मुझे ये खतरनाक सा गोल्ड सोनिक मिल चुका है। जल्दी से इसको ले लेता हूँ।
अरे बच्चे पैसे तो दो।
अरे हाँ पैसे देता हूँ, ये लो अंकल आपके 100 मिलियन डॉलर्स। और गाइस ये सोनिक हो चुका है हमारा।
और गाइस और अभी आप देख सकते हो मैं बन चुका हूँ ये खतरनाक सा गोल्ड सोनिक। सेकंड में कहां जा रहा हूँ मैं, बाहर निकलना है ऐसे। मेरी पावर्स यहाँ पर थोड़ी ज्यादा ही बढ़ चुकी है, मैं हवा में उड़ गया डायरेक्ट। यहाँ से फटाफट से बाहर निकलते हैं। फाइनली हमने यहाँ पर ये 100 मिलियन डॉलर्स में खतरनाक सा गोल्ड सोनिक यहाँ पर खरीद लिया है। और गाइस इसकी पावर सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मैं कितने बड़े जंप कर करके इस पूरे लॉस सैंटोस को डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ। इसका मतलब उस हल्क को मारने की बारी यहाँ पर आ चुकी है और अपनी गर्लफ्रेंड को बचाने की भी। फटाफट से चलते हैं, उस हल्क को बताते हैं कि मैं कितना ज्यादा खतरनाक हो चुका हूं और उसको खत्म करते हैं। आ रहा हूं मैं हल्क। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं अभी आ चुका हूं हल्क के घर पर। वो और मेरी गर्लफ्रेंड दोनों इधर ही साथ में रह रहे हैं, पर आज के बाद ऐसा नहीं होने वाला। मैं उस हल्क को नहीं छोड़ने वाला। हल्क आ गया मैं।
हा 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 हा। अबे पिद्दी सोनिक, मुझे लगा था तू खतरनाक बनकर आएगा, तू तो अभी भी पिद्दी है।
मैं पिद्दी हूं, पर तुझे याद होगा कि तेरी कमजोरी है गोल्ड और मैं पूरा का पूरा गोल्ड से बना हूं। अब मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला। एमी तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हें बचा लूंगा और अपनी गर्लफ्रेंड वापस बना लूंगा।
अरे तुम ये क्या बोल रहे हो, मैं तो हल्क की गर्लफ्रेंड हूँ।
अरे इसका मैजिक अभी भी चल रहा है क्या? अरे हल्क इसको अंदर भेजना, मुझे तुमसे लड़ना है।
ओके ओके भेजता हूँ। अरे तुम अंदर जाना।
ओके।
तो गाइस एमी यहाँ पर जा चुकी है। हल्क के बच्चे मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला सोनिक के बच्चे, आज मैं तुझे खत्म कर कर रहूंगा।
अबे ऐसे कैसे खत्म करेगा? आजा देखते हैं कौन है ज्यादा पावरफुल और कौन है कमजोर। इस हल्क को मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। ये ले। तो गाइस इस हल्क के घर के अंदर ही मैं इस हल्क को खत्म करूंगा और अपनी गर्लफ्रेंड को बचाऊंगा। फिर हम दोनों साथ में इसी घर पर रहेंगे।
अबे सपने देखना बंद कर चुकी है।
ये ले तो गाड़ी का, इसके ऊपर गाड़ी फेंकूंगा।
अरे मेरी गाड़ी, मेरी गाड़ी छोड़।
तेरी गाड़ी को और तुझे दोनों को आज मैं मारने वाला हूँ। ये ले
मेरी गाड़ी फोड़ी, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा सोनिक।
तो गाइस इस हल्क को तो आज हम बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले। इसने हमें बहुत ही परेशान कर दिया। इसकी कमजोरी है गोल्ड और मैं पूरा का पूरा गोल्ड से बना हुआ हूं। चल निकल यहां से। आ, ये ले। मैं आज इसे बिल्कुल खत्म करने वाला हूं। रुक जाओ, इस बाइक को उठाकर मैं इसके ऊपर फेंकूंगा। ये ये खा बाइक मेरी।
अरे ये क्या कर रहे हो तुम, इतने ज्यादा पावरफुल कैसे हो सकते हो? मैं हल्क हूँ, ज्यादा पावरफुल।
पावरफुल तू था पहले, पर अभी मैं पावरफुल हो चुका हूँ। ये क्या मैंने ट्रेन को क्यों गिरा दिया? रुक जा, इसके ऊपर ट्रेन पटक के मारूंगा। मेरा सपना था एक बार तो हल्क के ऊपर ट्रेन फेंक के मारना। ये ले, रुक जा रुक जाओ, ये वाला ट्रेन का डब्बा भी फेंकेंगे। हल्क आजा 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 आजा, ये ले।
अरे तुम तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो, मुझे माफ कर दो। हा हा हा, मैं तो मजाक कर रहा था। सोनिक के बच्चे, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
अबे ऐसे मजाक अच्छे नहीं होते। मुझे लगा मैं जीतने वाला हूँ, पर यहाँ पर तो ये मुझे ही मारने लग गया। तेरी ऐसी की तैसी। एक और ट्रेन खा, ट्रेन इसके ऊपर बाउंस होकर चली गई।
ये ले, आज मैं तुझे खत्म कर दूंगा, वो मेरी गर्लफ्रेंड है।
क्या गर्लफ्रेंड? तुझे ये मुझे याद नहीं दिलाना चाहिए था, मैं तो भूल ही गया था, मैं तो गर्लफ्रेंड की लड़ाई कर रहा हूँ, अब मैं इसे नहीं छोड़ने वाला।
नहीं।
तो गाइस इसी के साथ हमने इस हल्क को खत्म कर दिया है। इसकी कमजोरी है गोल्ड, और आप देख सकते हो इसकी हालत कैसे खराब हो चुकी है। फाइनल एक और बार खत्म करते हैं। और गाइस आप देख सकते हो ये क्या हो गया, इस हल्क को मारने के बाद तो मैं कितना ज्यादा बड़ा सोनिक बन चुका हूँ। ये ट्रेन मेरे सामने कितनी छोटी लग रही है, ये देखो मेरे पैरों से ही गिर गई। पिछली बार मैं ही गिर गया था ट्रेन को बचाते बचाते, पर अभी हल्क को खत्म करने के बाद मैं बन चुका हूँ दुनिया का सबसे खतरनाक गोल्ड सोनिक। इसका मतलब एमी भी ठीक हो चुकी होगी, उसके पास जाना चाहिए।
सोनिक, सोनिक तुमने मुझे बचा लिया, ये ये सोनिक, सोनिक तुमने मुझे बचा लिया, मुझे पता था तुम मेरे सच्चे बॉयफ्रेंड हो सोनिक, ये ये।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारी गर्लफ्रेंड भी यहाँ पर बिल्कुल ठीक हो चुकी है। एमी को हमने बचा लिया उस खतरनाक से हल्क से, और मैं भी इतना ज्यादा जायंट गोल्ड सोनिक बन चुका हूँ जो कि सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। तो गाइस फटाफट से comment करके बताना ये सोनिक आपको कैसा लगा, मुझे तो बहुत ही ज्यादा मजा आ गया। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, बताना कैसी लगी वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन पे वापस जाके ज्वाइन फॉलो करना, और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।